एक तरफ CJI खन्ना सुप्रीम कोर्ट में चीखते रहे, चिल्लाते रहे कि शांति व्यवस्था बहाल रखो, निष्पक्षता को बनाए रखो, वहीं दूसरी तरफ हाई कोर्ट के सीटिंग जस्टिस ने खड़े होकर कह दिया है कि कठमुल्ले देश के लिए घातक हैं और देश अब बहुसंख्यकों के हिसाब से चलेगा। आपको बता दें, जब से ये बयान निकलकर सामने आया है उसके बाद से बवाल खड़ा हो गया है और CJI संजीव खन्ना से सख्त से सख्त एक्शन की मांग की जा रही है। तो ऐसा क्या कह दिया है हाई कोर्ट के सीटिंग जस्टिस ने, पहले आप ये छोटा सा बयान सुनिए, फिर उसके बाद CJI खन्ना क्यों भड़के हैं, कैसे केस ट्रांसफर हुआ है और अब क्या बड़ा एक्शन होने वाला है, उस पर आते हैं।
लेकिन जो कठमुल्ला है जिसे कह लीजिए आप, शब्द गलत है, लेकिन कहने में गुरेज नहीं है, क्योंकि वो देश के लिए घातक हैं, बिगाड़ने वाले लोग हैं, जनता को बरगलाने वाले लोग हैं, देश आगे ना बढ़े इस प्रकार के लोग हैं, उनसे सावधान रहने की जरूरत है।
तो सुना आपने, कहना है कि कठमुल्ले देश के लिए घातक हैं। ये इलाहाबाद हाई कोर्ट के सीटिंग जस्टिस एस के यादव हैं। बयान निकलकर सामने आया है कि कठमुल्ले देश के लिए घातक हैं, शब्द गलत है, लेकिन इस शब्द को इस्तेमाल करने में दिक्कत क्या है? इतना ही नहीं, जस्टिस यहीं पर नहीं रुके, आगे कहना है कि कठमुल्ले देश के लिए घातक है और ये देश बहुसंख्यक मतलब कि हिंदुओं के हिसाब से चलेगा। अब हिंदू परिषद के कार्यक्रम में मंच से खड़े होकर जस्टिस ने इस तरह का बयान दिया है तो इलाहाबाद हाईकोर्ट में अपनी चेयर पर बैठकर किस तरह के फैसले देते होंगे आप अंदाजा लगा सकते हैं। एक तरफ हमारे पूर्व CJI चंद्रचूड़ हैं, जिनका कहना है कि जब मुझे राम मंदिर में क्या फैसला लेना है समझ में नहीं आया तो मैं भगवान के सामने हाथ जोड़कर बैठ गया। वहीं दूसरी तरफ इलाहाबाद हाईकोर्ट के सीटिंग जस्टिस ने तो सारी की सारी मर्यादा ही पार कर दी है। अब इसी को लेकर बवाल खड़ा हो गया है। सोशल मीडिया पर यह बयान लगातार CJI संजीव खन्ना और सुप्रीम कोर्ट को टैग किया जा रहा है और तो और सख्त एक्शन की मांग की जा रही है। इतना ही नहीं, मैं आपको बता दूं कि जब से यह बयान निकलकर सामने आया है उसके बाद से तो संभल केस को लेकर भी पेच फंस गया है। आपको बता दें, संभल केस की सुनवाई को लेकर CJI संजीव खन्ना ने सख्त एक्शन लिया। एक्शन लेते हुए उन्होंने कह दिया कि जो संभल का मस्जिद का केस है इसमें किसी तरह का कोई एक्शन नहीं होगा, पहली बात। और दूसरी बात यहां पर यह है कि निष्पक्ष रहना बेहद जरूरी है। एक तरफ संजीव खन्ना ने ये आदेश पारित किया है, वहीं दूसरी तरफ इलाहाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस का बयान सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है।
आपको बता दें, अगर संभल केस की बात की जाए तो यहाँ पर निचली अदालत ने सुनवाई की। ये सुनवाई 19 नवंबर को हुई। जिस दिन ये सुनवाई हुई उसी दिन ऑर्डर पारित कर दिया गया और तो और टीम का गठन कर दिया गया। और जब यही टीम 24 नवंबर को सर्वे करने के लिए संभल में पहुंची तो पुलिस और इलाके की पब्लिक के बीच झड़प हो गई, जिसमें छह लोगों की मौत हुई। अब यही केस सुप्रीम कोर्ट में लगाया गया। जैसे ही ये केस संजीव खन्ना के सामने आया, उन्होंने साफ कह दिया कि संभल के केस पर निचली अदालत किसी तरह की कोई सुनवाई नहीं करेगी। देखिए, खबर भी मौजूद है, खबर में लिखा भी हुआ है कि संभल मामले में निचली अदालत कोई कार्रवाई नहीं करेगा। एक तरफ संजीव खन्ना का कहना है कि निचली अदालत कोई कार्रवाई नहीं करेगा, वहीं दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं, संभल का केस इलाहाबाद हाई कोर्ट को ट्रांसफर कर दिया गया है। अब आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से पेच फंस गया है और बवाल खड़ा हो गया है। एक तरफ ये जो केस है संभल की मस्जिद का, वो निचली अदालत से इलाहाबाद हाई कोर्ट को ट्रांसफर कर दिया गया है, वहीं दूसरी तरफ इलाहाबाद हाई कोर्ट के सीटिंग जस्टिस का बयान निकलकर सामने आया है कि कठमुल्ले देश के लिए घातक हैं। अब ऐसे हालातों में अगर संभल का केस एसके यादव सुनेंगे तो क्या फैसला होगा, क्या सुनवाई होगी और कोर्ट में क्या होने वाला है, आप समझ सकते हैं। आपको बता दें, संजीव खन्ना ने जब संभल का केस इलाहाबाद हाईकोर्ट को ट्रांसफर किया था तो साफ-साफ कह दिया था कि शांति और सद्भाव को बनाए रखें। अब उसी को बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है और ये कोई हवा हवाई बात नहीं है, खबर भी मौजूद है। खबर में देखिए साफ लिखा हुआ है कि संभल केस पर सुनवाई करते हुए संजीव खन्ना ने कोर्ट में क्या कहा था और योगी सरकार को क्या निर्देश दिए थे। खबर आप देखिए एबीपी की, इसमें लिखा हुआ है कि कोर्ट ने योगी आदित्यनाथ सरकार को निर्देश दिया है कि वह इस बात का ख्याल रखे कि इलाके में शांति और सद्भाव बना रहे। सुप्रीम कोर्ट ने एडवोकेट कमिश्नर की रिपोर्ट सील बंद लिफाफे में रखने और इसे नहीं खोले जाने का भी निर्देश दिया है। कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार से कहा है कि वह इस बात का ख्याल रखे कि संभल में शांति और सद्भाव बना रहे। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट में CJI संजीव खन्ना चिल्ला रहे हैं कि शांति को बरकरार रखो, सद्भाव को बरकरार रखो, निष्पक्षता को बनाए रखें, वहीं दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि एसके यादव जो कि इलाहाबाद हाईकोर्ट के सीटिंग जस्टिस हैं, उनके बयान ने आग में घी डालने का काम किया है। ये कोई छुटभैया नेता या फिर की कार्यकर्ता या फिर की छोटा मोटा वकील नहीं है, ये सीटिंग जस्टिस है। ऐसे में आप समझ सकते हैं कि हाई कोर्ट में आखिर चल क्या रहा है। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि पहले तो खबरें ये निकलकर सामने आती थी कि रिटायरमेंट के बाद हाई कोर्ट का जज भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गया है। रिटायरमेंट के बाद CJI को राज्यसभा का टिकट दे दिया गया है। लेकिन अब आप देख सकते हैं कि रिटायरमेंट के पहले ही किस तरह के बयान दिए जाते हैं और समझने वाले अपने आप में ये समझते हैं कि ये बयान इसलिए दिए जाते हैं ताकि कोई पद मिल जाए या फिर कि प्रमोशन मिल जाए, नहीं तो राज्यसभा का टिकट मिल जाए।
अब ऐसे हालातों में अगर इलाहाबाद हाईकोर्ट के सीटिंग जस्टिस एस के यादव संभल मस्जिद के मामले की सुनवाई करेंगे तो क्या फैसला हो सकता है? इस सवाल के जवाब में आपकी क्या राय है? आपको क्या लगता है कि आखिर कैसे एक सिटिंग जस्टिस में इतनी हिम्मत आ जाती है कि वो कठमुल्ला जैसे शब्दों का इस्तेमाल करता है और तो और यहां तक कहता हुआ नजर आता है कि देश अब बहुसंख्यकों के हिसाब से चलेगा। फिलहाल बयान तो निकलकर सामने आ गया है, मंशा भी निकलकर सामने आ गई है। अब इस पर क्या CJI खन्ना कोई सख्त एक्शन लेंगे? क्या जस्टिस अपने पद से इस्तीफा देंगे? इस सवाल के जवाब में इस पूरी खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।